राजसबा चुनाव करण है कॉंग्रेस ने अपने सभी विधायकों को कल जैपूर के लिए बुला लिया है विधायसबा में नामांकन के लिए जैपूर बुला है पीसेश चीफ ने सुभा नौ बज़े जैपूर पहुशने के निर्देश दिये हैं सभवत है कल ही कॉंग्रे अशोग घ्यालोच से करेंगे मुलाकात और चुकि राजस्तान के लिहास से भी तीन सीटों फर चुनाव होने है राज्यसबा चुनाव के लिहास से अब कॉंग्रेस ने सभी विधायकों को कल जैपूर बुला है विधान सभा में नामांकन के लिए जैपूर बुला लिया गया है सुवाना वजे पॉशने के निदेश दिये गए हैं और सम्भवत है कल ही कॉंग्रेस उमीदबाद झाल कि निकटी है तो ऐसे में यह कोशिच की जारिये पार्टी की के विदायकों को एक जुट रखा जाए साधी साथ जो नामांकर दाखिल होने हैं उसलिया से भी सस्पेंस लगातार बरकरार है राजस्तान से राजसबा जाएंगी सुनिया गांधी यह भी जानकारी है चुकि देखिए बात करें राजसबा चुनाव की तो प्रदेश से यानि की राजस्तान से तीन सीटे है जो खाली हुई थी इनमें किरुलाल मीना जो की राजसबा सांसत थे फिर उसके बाद बिदायकों बने चुनाव जी तो और फिर मंतरी उन्हें बनाए गया जला जानकारी देने के लिए मैं ऐसाथ वीरोचीफ नरेश शर्मा जुडगह है नरेश जी जानकारी दीजेगा कौन क्यून नामांकर दाखिल करेगा और हम कितने बज़े तक विधायक पहुचेंगे नामांकर दाखिल करने के लिए देखे तुकी तीन सीट है और तीन सीटों में दो सीट बाजपागे खाते में जाती नजर आ रही और एक कॉंग्रेस के जोली में आएगी तो कॉंग्रेस की तरफ से लगभगत हो गया है कि सोन्या गांधी को है वो यहां से नावांकन दाखिल करेगी और जो में सुचना मिल रही है कल ही नावांकर दाकिल किया जाएगा और इसके लिए समाम जो कॉंग्रेस के विदायक है उनको बुला लिया गया है जेपुल बुला लिया गया है और दस बजे तक जो है समाम विदागों को पहुंचने के लिए कहा गया है अलांकि इस्तार नहीं पताया लेकिन संभवत्या विदान सभा में या जो पूर मुख्य मन्तियसों के लुटतर आवास है वहां पर इकठा होंगे उसके बार नामांकर पत्र है वो तैयार किया जाए है लेकिन जो हमें सुचना मिली है कि पीची सिव गोई सिक डोटास रहा है वह जेपूर पहुंच गये हैं और पूर मुख्य मंतियसों के लोट से उनकी मुलाकात आर्ट सिविलाइन से हो रही है नेता पर्तिबश टिकराम जुली है वह अलवर से रवान हुए है वह कब आएगी इसका अधिकारिक कारिकम भी जल्द ही जो है बताए जाएगा और माना यह जा रहा है कि जब वह नामांकन दाकिल करती है तो कॉंग्रेस के जिसे बुरिष्ट नेता है वह भी मौजूद रह सकते हैं कासकर जो कॉंग्रेस के अट्रेक्श मलीका जुन करके हैं कैसी बेड़ गोपाल है और इसका अलावा राजस्तान के पीचो प्रमुखनेता है कॉंग्रेस के वह भी जोरान मौजूद रह सकते हैं तो आज देर शाम तक जो है वो कॉंग्रेस के जो मिद्वार है उनके नामते हो जाएंगे क्योंकि अन्य राज्यों में भी नामते करन पर देरें जो है वो सोनिया गांधी को तयार किया है कि वह राज्य सब्सक्राइब को चोड़ दे तो सभी सब्सक्राइब बाहर से है और मन्मौन सिंग की सीट खाली हो रही है तो कोंग्रेस के नेताओं की दलीज दी कि वरिश नेता को जो ही यहां पे उनका विकल्पर के तौर पे जो है वो लाना चाहिए और उनके इसान पे जो सीट खाली हो रही है उनके इसान पे किसी वरिशनेता को भी बेज़ दाना चाहिए जो कि आएसे में अगर सुनिया गांधी राजसाबा राजसान से जाती है तो रायबरेलिक के लेकिन फिलहाल राजसान परदेश को अंग्रेश ने कल के नावांगगन के लिए अबनी तैयारिया शुरू कर दी है नावांगगन पत्रे संभवता कल लिया जाएगा और विधायकों को जिन को की प्रस्तावक बनाया जाना है अलग-अलग सेट पर अलग-अलग विधायक कि जितने भी सेट होंगे उन सेट के अनुसारी विधायकों की जुरूत यहां पर होती है तो जल्द ही इस बात की संभावना है कि कल दस बजे जो विधायक तमाम आ जाएंगे जब नावांगन पत्र बहली जाएंगे उसके बाद दाखिल विधान सभा में किया जाएगा त चाहेंगे कि राजैसभा जाएंगी सोनिया गांधी तो ऐसे में क्या लगता है अब सोनिया गांधी का नाम तो है लेकिन जैसा कि नरेजजी भी बता रहे है कि तीन सीटि पर में मुकाबला है तो क्या एक बार फिर इस बार मुकाबला पेचिदा रहेगा, क्या तमाम सीटों पर उमीदवार उतारने की कोशिच में रहेगी पार्टी दिनेश जी? तो क्या एक बार मुकाबला पेचिदा रहेगी पार्टी दिनेश जी? खाता नहीं खोल पाई है, तो एक ये वज़े भी हो सकती है, कि यहां से अगर सोनिया गांधी लगती है, तो लोगतवा चुनाओं में एक बुस्टब यहां पर मिलेगा, कारिकरताओं का जो मनोबल और जोस है, वो उनके राजे सबा जाने से बढ़ेगा, तो ये कॉंग्रेस के रननितिकारों ने तैई किया गया, और कह सकते हैं कि राजस्तान के जो परस्ताओं को है, उन्होंने कॉंग्रेस कमेटी के शिवकार कर लिया है, लगबत, और थोड़ी देर बाद या राद तक आधिकारी करूप से, जो कॉंग्रेस है, अपने राजे सबा तुनाव पर याची करे जिवकारी करे जिवकारी करे जिवकारी कर दाद बाद आखिए।